Hello Jai Hind students, good afternoon everyone. Rana good afternoon, good afternoon बेटा। आज हमारा miscellaneous का पार्ट टू है, मतलब और छोटे-छोटे से जो टॉपिक्स हमारे बचे हुए थे उनको आज हम फाइनली समराइज करेंगे और ये हमारी बायोलॉजी की लास्ट क्लास होने वाली है। इकोलॉजी हम लोग बाद में कवर करेंगे, इसके बाद से हम लोग केमिस्ट्री उठाने वाले हैं। ये हमारी आज आखिरी क्लास है बायोलॉजी की, इसीलिए मैं चाहती हूँ थोड़ा-थोड़ा रिविजन भी साथ-साथ में करते जाएंगे। देखते हैं आप लोग कितने क्वेश्चंस का आंसर देते हैं और फाइनली क्वेश्चंस तो हमारे मैराथन में होने ही वाले हैं। Priyadarshini, SSM, Sandhya, Brajkishore, Sanskriti, good afternoon everyone. Join कर लिया है Rana, good afternoon. Himanshu, good afternoon. कल वाला रिवाइज कर कर आए हो कि नहीं आए हो? अगर आए हो तो मुझे फटाफट से बताओ कि काला अजर कॉज करने वाला जो ऑर्गेनिज्म था वो कौन सा था? काला अजर किसने कॉज किया था? तबीयत अब मेरी परफेक्टली फाइन है बेटा, I am perfectly fine. Thank you Braj, thank you Sanskriti for asking. I am perfectly good now. अच्छा होना पड़ता है ना तुम लोगों को पढ़ाने तो आना है। फटाफट से मुझे बताओ काला अजर किसने कॉज किया था? Gulfam, I am good, thank you, good afternoon. SSM, Leishmania, Rimashri, Leishmania, perfect बेटा, एकदम perfect. Leishmania donovani was responsible for causing kala azar. अब, अब मुझे ये बताओ फटाफट से कि हमारा जो वैक्सीनेशन था वो किस प्रकार की इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहा था, एक्टिव या पैसिव? ये बताओ वैक्सीनेशन किस प्रकार की प्रोवाइड कर रहा था immunity. Aspirant lifestyle, I am perfectly fine बेटा। Udit, you too, you too should have a good day. हमारा जो वैक्सीनेशन था वो एक्टिव इम्यूनिटी प्रोवाइड कर रहा था या passive? Leishmania, perfect answers, yes exactly right. SSM passive. तुम लोग सब गलत आंसर क्यों दे रहे हो मुझे समझ में नहीं आया था। अरे सब लाइन से गलत, सिर्फ नकुल का आंसर सही आया अभी तक। नकुल, हिमांशु, यमुना, बस इन लोगों के आंसर सही आए हैं। अरे पैसिव क्यों बोल रहे हो, मतलब कंफ्यूजन है। अगर यहाँ पे गलत आ रहे हैं मेरे पास कंटिन्यूसली आंसर्स, इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है बेटा। चलो पहले गड़बड़ को ही निपटाएंगे, बिना गड़बड़ बिना उसको सॉल्व किए हम आगे तो नहीं बढ़ेंगे सर पे बोझ लेकर। तो बेटा हम लोगों ने जब इम्यूनिटी पढ़ी थी।
तब इम्यूनिटी हमने दो प्रकार की पढ़ी थी, एक थी हमारी इन्नेट इम्यूनिटी और एक थी हमारी एक्वायर्ड इम्यूनिटी। ठीक है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी में हमने दो प्रकार पढ़े थे, एक पढ़ा था नेचुरल और एक पढ़ा था हम लोगों ने आर्टिफिशियल। ठीक है, नेचुरल में भी दो टाइप थे, एक था एक्टिव, एक था पैसिव, और आर्टिफिशियल में भी था एक नेचुरल, सॉरी नेचुरल नहीं एक्टिव, और एक पैसिव। अब बेटा पैसिव का मतलब ये था कि एंटीबॉडीज बाहर से आ रही हैं। एग्जाम्पल मैंने मदर का बताया था ना, अब कोलेस्ट्रम और वो वाला चीज़ हुआ था। ठीक है, एक्टिव का मतलब शरीर खुद एंटीबॉडीज बना रहा है। वैक्सीनेशन में क्या हो रहा था, वैक्सीनेशन में हम कोई एंटीजन डाल रहे थे कि एक एंटीजन को ऐसे शरीर को दिखा दिया, शरीर ने खुद ने एंटीबॉडीज बनाई थी बेटा, है ना। ये चीज़ याद रखना है। अब तुम लोगों को समझ में आया, तुम लोगों को मारूंगी मैं, क्यों डाउट हो रहा है तुम लोगों को एक्टिव पैसिव में? बाबा एक्टिव तो वही है ना, क्या कर रहा था एक्टिव में, हमारा शरीर खुद एंटीबॉडीज बना रहा था, ठीक है, जिससे अगली बार जैसे इन्फेक्शन हो फटाफट से रिस्पॉन्स आ जाए, क्योंकि हमारा जो प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है ना उसमें क्या होता है, हमारे प्राइमरी रिस्पॉन्स में बहुत टाइम लग जाता है एंटीबॉडीज बनने में, इसलिए जो सेकेंड टाइम जो हमारा सेकेंडरी रिस्पॉन्स होता है उसमें फटाफट से एंटीबॉडीज हमारे पास ऑलरेडी रहती हैं। यही कंसेप्ट यूज हुआ था हमारा वैक्सीनेशन में, इसीलिए हमारा वैक्सीनेशन होता है artificial active type of immunity. Yes, you all should be sorry, ऐसे आंसर्स गलत नहीं करने हैं ना। अभी एक्टिव, चलो अभी किसी को कुछ डाउट है क्या? आज आगे बढ़े, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अभी क्लियर है कि नहीं है ये बताओ। कंफ्यूजन गलत कहाँ किया, क्लास में गलत किया, एग्जाम में गलत नहीं करेंगे अब, इस बात की तो गारंटी है। ये बताओ अभी क्लियर है कि नहीं है? ठीक है, क्लियर है अभी, चलो परफेक्ट। अभी बता दो अभी क्लियर है कि नहीं? यस क्लियर, चलो नाइस। अभी भी बेटा कोई डाउट है अगर पिछली क्लास का तो बता दो, ठीक है, तो अपन आगे बढ़ जाएंगे। विटामिन ए का name and father of genetics इस साल क्वेश्चन में आया था टीयर वन के। हाँ, विटामिन ए का मैंने तुम लोगों का नाम बताया था ना, रेटिनॉल नाम था, फादर ऑफ जेनेटिक्स मेंडल, तुम लोगों का तो सब पता ही होगा। हाँ बिल्कुल गुलफाम, राइट। विटामिन ए का नाम retinol, retinoic acid. Vitamin A से हमने क्या याद रखा था, ए से आँख, आँख के लिए काम आया था हमारा विटामिन ए।
मतलब अगर क्वेश्चंस इस तरह के आएंगे तो तुम लोगों से हो जाएंगे, है ना, हो जाएंगे, हो जाएंगे कि नहीं? अभी कॉन्फिडेंस आ रहा है इस प्रकार के अगर क्वेश्चंस आएंगे तो हो जाएंगे ना तुम लोगों से। आगे कंटिन्यू कीजिए। ओके, आज की क्लास देखने वाले हैं हम। आज क्या पढ़ाते हैं? आज हम बेटा सबसे पहले देखने वाले हैं अलग अलग टाइप के जो ब्लड ग्रुप्स होते हैं, ब्लड ग्रुप्स को देखेंगे। उसके बाद में हम देखेंगे क्या था, उसके बाद में हम लोगों का कुछ साइंटिफिक नेम्स लेकर आई हूँ मैं तुम लोगों के लिए, थोड़ा सा आज काम लेकर आई हूँ बहुत सारा, इनफैक्ट गंदे गंदे से नाम होंगे इसमें, साइंटिफिक नेम्स। उसके बाद में कुछ अलग और टॉपिक्स हैं miscellaneous, छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं, हम उनको कवर करेंगे, ठीक है। Rana ma'am doubt, hi Deepshikha, late हो गई बेटा आज। राना हाँ बोलो बेटा, क्या डाउट है बताओ बताओ, देखते हैं फटाफट से बताओ, फिर हम शुरू करते हैं ब्लड ग्रुप्स आज का टॉपिक miscellaneous पार्ट टू। सबसे पहला टॉपिक हमारा ब्लड ग्रुप्स। स्केलेटल में क्या डाउट है बेटा बताओ, पूरा डाउट एक बार में लिख दो ना। वर्टिब्रल, हाँ क्या आगे वर्टिब्रल में क्या क्या डाउट आया वर्टिब्रल में आपको? हम लोगों ने वर्टिब्रास पढ़ी थी, टोटल थर्टी थ्री थी, है ना। चलो एक बार पूरा डाउट लिख देना, तब तक अपन आगे बढ़ते हैं। निखिल, आज हमारा बायो का आखिरी क्लास है, नेक्स्ट क्लास से हम केमिस्ट्री उठाने वाले हैं, ठीक है। वर्टिब्रल समझ में नहीं आ रहा राना, एक बार ना ऐसा करो लास्ट क्लास जाके वापस देखो, उसमें जो मैंने वर्टिब्रास बताई है ना, सिर्फ उनके नाम याद रखने हैं, ठीक है। Hi Dev, hi Mukesh, Poonam, hello everyone. चलो फटाफट से आज ब्लड ग्रुप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ब्लड ग्रुप की हम आ, खोज किसने की थी? जो हमारा एबीओ ब्लड ग्रुप, कौन सा ब्लड ग्रुप हम यूज करते हैं अभी, कौन से ब्लड ग्रुप का टाइप? एबीओ टाइपिंग यूज करते हैं हम, एबीओ टाइपिंग। और ये एबीओ टाइपिंग दिया था हमें सर लैंडस्टीनर ने, ये नाम याद रखेंगे, ये क्वेश्चन आता है। केमिस्ट्री कौन पढ़ाएगा? मैं पढ़ाऊंगी। फिजिक्स भी मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है, टेंशन मत लो। संडे को मैराथन है, बिल्कुल है, ध्यान दो यहाँ पे। ब्लड ग्रुपिंग में हमारा आता है एबीओ ब्लड ग्रुपिंग, जो हम बहुत कॉमनली यूज करते हैं। बेटा फोर्टी अलग अलग टाइप के ब्लड ग्रुप्स होते हैं, लेकिन एबीओ जो ब्लड ग्रुपिंग है वो होती है हमारी जो मोस्ट कॉमन है, और वो दी थी हमें सर लैंडस्टीनर ने, ठीक है। अब आगे देखते हैं, केमिस्ट्री आप पढ़ाओगे? हाँ बेटा, केमिस्ट्री फिजिक्स दोनों मैं कवर करवाऊंगी, ठीक है। कोई दिक्कत है क्या? नहीं पढ़ाऊँ क्या? चलो इधर देखो, ग्लाइकोप्रोटीन बेटा होता है हमारी आरबीसी के अंदर। अब देखो ये है हमारी आरबीसी, ठीक है, इसके अंदर एंटीजन जो भी होगा वही डिसाइड करेगा कि हमारा ब्लड ग्रुप कौन सा है, ठीक है। देखो अगर इस पे एंटीजन हमारा है ए, ठीक है, तो ब्लड ग्रुप क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। एंटीजन आरबीसी पे होगा और जो हमारा प्लाज्मा होता है उसमें होगी बेटा एंटीबॉडी, उसमें होगी एंटीबॉडी। अगर ए है तो एंटीबॉडी बेटा होगी छोटा बी, ठीक है। जल्दी से करा देंगे बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से करा देंगे, आप यहाँ पे ध्यान दो, ठीक है। क्या बताया मैंने, ए है अगर हमारा ब्लड ग्रुप ए है तो उसमें एंटीजन आरबीसी के ऊपर होगा एंटीजन ए, प्लाज्मा में होगी एंटीबॉडी बी। उसके बाद में हमारा अगर बी ब्लड ग्रुप होता है किसी में भी तो होगा उसमें एंटीजन बी, कैपिटल बी और एंटीबॉडी स्मॉल ए, ठीक है, ये होता है। उसके बाद में अगर हमारा ब्लड ग्रुप है ए बी तो उसमें आरबीसी के ऊपर हमारा एंटीजन होगा ए बी और उसमें कोई एंटीबॉडी नहीं होगी, ठीक है, कोई एंटीबॉडी नहीं होगी उसमें। अगर ब्लड ग्रुप ओ है तो उसमें कोई एंटीजन नहीं होगा और एंटीबॉडी होगी ए बी। इस चीज़ को अच्छी तरह से हम अपने दिमाग में डाल लो बेटा, ठीक है, इस चीज़ को अच्छी तरह से अपने दिमाग में डाल लो कि आरबीसी के ऊपर बेटा एक ग्लाइकोप्रोटीन होता है जिसको हम बोलते हैं एंटीजन। अगर एंटीजन ए मौजूद है तो ब्लड ग्रुप हो जाएगा ए, उसी का अपोजिट कर दो, ठीक है, उसी के अपोजिट हमारे प्लाज्मा में एंटीबॉडी होती है छोटा ए और छोटी बी। अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडी बी होगी, अगर बी है हमारा ब्लड ग्रुप तो उसमें एंटीजन बी होगा, एंटीबॉडी ए होगी। इसी प्रकार से ए बी और ओ का भी चलता है, इस चीज को ध्यान रखना। यहाँ पे पढ़ते हैं एंटीजन होते हैं दो प्रकार के, एंटीजन ए और बी। एंटीबॉडी होती है प्लाज्मा में, छोटा ए छोटी बी, ठीक है। ग्रुप ए में क्या होता है, एंटीजन ए होगा, एंटीबॉडी स्मॉल बी, ठीक है। ग्रुप बी में क्या होगा, एंटीजन बी होगा, एंटीबॉडी यहाँ पे भी small A. Group A B में क्या होगा, बोथ ए और बी एंटीजन होगा, नो एंटीबॉडीज, ठीक है, नो एंटीबॉडीज, यहाँ पे भी छोटा ए छोटा बी लिखना है। ओ की बात करेंगे, ओ में ना ए होगा ना बी एंटीजन होगा, लेकिन एंटीबॉडीज दोनों ए एंड बी मौजूद होंगी। इतना अपने दिमाग में डाल लो, ठीक है।
ये एकदम क्लियर होना चाहिए। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इससे रिलेटेड, वो देखने वाले हैं। अगर हम बात करते हैं बेटा ब्लड ग्रुप ओ की, इसमें सबसे पहले समझने वाली बात ये है, एंटीबॉडी कौन से ब्लड एंटीबॉडी कौन से ब्लड ग्रुप में नहीं होती है। बेटा एंटीबॉडी कौन से ब्लड ग्रुप में नहीं होगी, यहाँ पे मैंने लिख रखा है ए बी, ए बी में एंटीबॉडी नहीं होगी। अब क्या होता है, जब भी हम ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं तब हम लोग ब्लड ग्रुप चेक करते हैं। क्यों चेक करते हैं? देखो, अगर सपोज मैंने ए वाले जिसका ब्लड ग्रुप ए है उसमें अगर मैंने बी का खून डाल दिया तो उसमें बी का खून जाएगा, तो ये हमारी जो एंटीबॉडी रहेगी, एंटीबॉडी बी है, ये इसके एंटीजन के अगेंस्ट है बेटा, ठीक है, ये इसके अगेंस्ट काम करेगी और खून के थक्के जमा देगी, ब्लड की क्लॉटिंग हो जाएगी। इसीलिए कभी आ, मतलब ब्लड ग्रुप हमेशा चेक करके डालते हैं। क्या बोला, सपोज ए का हमने बी में डाला या बी का ए में डाला, तो एंटीबॉडीज जो है ना इनके अगेंस्ट में रिएक्ट कर जाती है और खून के थक्के जमा लेती है, ब्लड क्लॉट हो जाता है बेटा, ठीक है। इसीलिए हम लोगों को ब्लड ग्रुप हमेशा चेक करना होता है। अब क्या होता है, अगर हम ए बी की बात करेंगे तो ए बी सबसे ही ले सकता है ब्लड। क्यों ले सकता है? क्योंकि उसमें कोई एंटीबॉडी ही नहीं है, वो किसी के अगेंस्ट कुछ करेगा ही नहीं। अगर मैं उसमें ए का डाल दूं ए बी वाले ब्लड ग्रुप में तो कोई एंटीबॉडी नहीं है, आराम से मजे करेगा। बी का डाल दूं तो आराम से मजे करेगा, ओ का डाल दूं तो आराम से मजे करेगा, क्योंकि ए बी में एंटीबॉडी नहीं है बेटा, ठीक है। अब एंटीबॉडी अगर उसमें नहीं है, इसीलिए जो ए बी ब्लड ग्रुप है उसको अपन बोलते हैं बेटा यूनिवर्सल एक्सेप्टर, ठीक है, इसलिए इसको हमने बोला यूनिवर्सल एक्सेप्टर। लेकिन अगर हम ब्लड ग्रुप ओ की बात करें, ठीक है, अब अगर हम ब्लड ग्रुप ओ में कोई सा भी, जैसे इसको हम बोलते हैं डोनर, यूनिवर्सल डोनर, अगर मैं ये वाला ए बी वाले ब्लड ग्रुप को दूं तो भैया इस पे आरबीसी पे कोई एंटीजन ही नहीं है। यहाँ पे, यहाँ पे, वहाँ पे जो एंटीबॉडीज हैं वो किसके अगेंस्ट काम करेंगे, कोई एंटीजन ही नहीं है। इसीलिए ओ हमारा होता है बेटा यूनिवर्सल डोनर, ये सबको खून दे सकता है क्योंकि इसके आरबीसी पे कोई भी एंटीजन नहीं होता है। कोई बात नहीं बेटा सुमेखा, थोड़ा सा पीछे करो लेक्चर को और यहाँ पे साथ में आ जाओ क्लास में, ठीक है। ओ में एंटीजन क्यों नहीं है बेटा? कुछ कुछ लोगों में होता है, कुछ कुछ लोगों में नहीं होता है। वो नहीं है इसीलिए उसका नाम ऐसा रखा है, ठीक है, नाम रखा है इसलिए नहीं है, वो ऐसा है इसलिए उसका नाम रखा है, नेचुरली प्रेजेंट है, ठीक है। ये चीज समझ में आई है कि नहीं आई है तुम लोगों को? यहां तक क्लियर है कि नहीं है? ब्लड ग्रुप का एक एक चीज तुम लोगों को पता होना चाहिए कि एबी को अगर यूनिवर्सल हम लोग एक्सेप्टर बोलते हैं तो क्यों बोलते हैं, ओ को यूनिवर्सल डोनर बोलते हैं तो क्यों बोलते हैं, ये चीज एकदम क्लियर होनी चाहिए, ठीक है।
Good afternoon captain Jack Jitendra, किसकी बात कर रहे हो, कौन से ब्लड ग्रुप की, प्लीज स्पेसिफाई करो कमेंट्स में, ठीक है, क्लियर होना चाहिए यहाँ तक। स्वीटी सिंह गुड आफ्टरनून बेटा, क्लियर है सब लोगों को? ब्लड ग्रुप्स एकदम क्लियर होने चाहिए। अब तुम लोगों को पता होगा कि कहाँ पे जब ब्लड डोनेशन वगैरह होता है तब क्यों हम एक दूसरे का ब्लड ट्रांसफ्यूज नहीं कर सकते बिना पूछे, तुम लोगों को अब एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है, परफेक्टली फाइन बेटा। चलो अब यहाँ पे वही लिखा हुआ है, blood group O is universal donor, क्योंकि उसकी आरबीसी पे कोई एंटीजन होता ही नहीं है, एंटीबॉडी रिएक्ट किसके अगेंस्ट करेगी। ब्लड ग्रुप ए बी की बात करें तो उसको यूनिवर्सल रिसेप्टर बोलते हैं क्योंकि उसमें एंटीबॉडी ही नहीं है किसी के अगेंस्ट काम करने के लिए, ठीक है। एक बार फिर से रिवाइज नाकुल, चलो फटाफट से मैं बता रही हूँ। ब्लड ग्रुप डिसाइड कैसे होता है बेटा? ब्लड ग्रुप हमारे पेरेंट्स के थ्रू, जैसे मेरे पेरेंट्स का जो ब्लड ग्रुप है उससे मैं अपना पता कर सकती हूँ। ब्लड ग्रुप डिसाइड तो उसके लिए बहुत सारे टेस्ट होते हैं बेटा। टेस्ट कैसे होते हैं, जैसे मैं तुम लोगों को मेडिकली समझाऊँ तो हम लोगों ने कॉलेज में एक्सपेरिमेंट्स भी किए थे काफ़ी, जिसमें ब्लड ग्रुप्स के लिए पर्टिकुलर सॉल्यूशंस रहते हैं। उसमें अगर मैं पर्टिकुलर एंटीबॉडी डाल दूंगी तो अगर थक्का जम गया, इसका मतलब एंटीबॉडी ने एंटीजन के साथ रिएक्ट किया, तो उससे पता चल जाता था कि कौन सा ब्लड ग्रुप है, ठीक है। ओ ग्रुप किससे ब्लड ले सकता है बेटा? मैंने तुम लोगों को क्या बताया, ओ ब्लड ग्रुप जो है वो यूनिवर्सल डोनर है, वो सिर्फ एक से ही ले सकता है, ओ से ही ले सकता है और किसी से नहीं ले सकता, ठीक है स्वरूप, वो सिर्फ ओ से ले सकता है क्योंकि वो यूनिवर्सल डोनर है, यूनिवर्सल एक्सेप्टर नहीं है, ठीक है। जो होता है वो वैसा ही ब्लड ले सकता है। फटाफट से क्विक रिवीजन करवाऊं तो हमारा जो ब्लड है उसमें particular, <coughs> excuse me give me a second, तो मैं क्या बता रही थी कि जो ब्लड ग्रुप्स होते हैं उसमें अगर हम बात करते हैं हमारे आरबीसीज की, तो उनके के ऊपर पर्टिकुलर एंटीजन्स रहते हैं और उन एंटीजन्स के साथ में ही एंटीबॉडीज प्लाज्मा में रहती हैं। इन्हीं एंटीजन एंटीबॉडी के कॉम्बिनेशन से हमारे अलग अलग ब्लड ग्रुप्स बने हुए हैं। और यहीं पे होता है कि अगर ए वाला है ब्लड ग्रुप वाला तो उसमें बी के लिए एंटीबॉडी होगी, जैसे ही बी वाला डालेंगे वैसे ही थक्का जम जाएगा। इतना छोटा सा कंसेप्ट है। Ma'am actually O negative universal donor है। हाँ बेटा, नेगेटिव पॉजिटिव भी हो जाता है, जैसे A plus A, A positive, B positive, ये सारे होते हैं। वो थोड़ा डिटेल कंसेप्ट है जितना हमें अभी डिटेल में जाना नहीं है, ठीक है। मैम ए बी किसी को डोनेट नहीं कर सकता क्या? बेटा ए बी ए बी वाले को डोनेट कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। जिसका ब्लड ग्रुप ए बी होगा वो उसको कर सकता है डोनेट। यूनिवर्सल रिसेप्टर है, डोनेट सिर्फ अपने वाले को कर सकता है, ठीक है। Thank you Rana, तुम भी तो अच्छे बच्चे हो ना, तुम लोग भी तो सब लोग, तुम लोग भी अच्छे से समझते हो, अच्छे से आंसर्स देते हो।
श्रद्धा मिश्रा एक बार फिर से बेटा क्या डाउट है, बस एक बार मुझे डाउट बता दो, ठीक है। तो पूरा के क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक था ना, एक बार मुझे डाउट बता दो। गुड आफ्टरनून कनिका। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे क्या समझना है। एक बेटा एक बीमारी होती है जिसको बोलते हैं हम एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस, ठीक है, इसको समझना है। एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस में बेटा क्या होता है, जब बच्चा जो माँ के पेट में होता है वो प्लेसेंटा के थ्रू जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि, अ, बच्चे में और माँ में जो ब्लड का थोड़ा सा कॉन्टैक्ट बनता है, ठीक है। So ma'am we can find out who are the real parents. Real parents के लिए बेटा डीएनए टेस्ट वगैरह होता है, ये इतना ज़्यादा, अ, वो नहीं है, हाँ एप्ट मेथड नहीं है चेक करने का, ठीक है। तो मैं क्या बता, तुम लोग मेरे को बीच में रोक देते हो। सुनो, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस में क्या हो रहा है, एक बच्चा जो होता है वो माँ के, माँ से कनेक्टेड होता है प्लेसेंटा के थ्रू, ठीक है। अब क्या होता है, उसी ड्यूरेशन में माँ और बच्चे का जो खून होता है ना वो आपस में मिलता है। अगर ऐसा कभी हो गया कि माँ का और बच्चे का खून एक दूसरे से कंपैटिबल नहीं है, तो बच्चे के जो, अ, शरीर में जो भी ब्लड होता है उसके ऊपर माँ की जो ब्लड के डब्ल्यू बी सीज हैं वो अटैक कर देती हैं उसको फॉरेन सब्सटेंस समझ के, और या तो क्लॉटिंग भी हो जाती है। ऐसे केस में जो बच्चा होता है उसको थोड़ा सा हो जाता है नुकसान, ठीक है, उसमें आरबीसीज बहुत कम होने लगते हैं, अनीमिया हो जाता है, कभी कभार फेटल भी हो जाता है। इसी कंडीशन को हम बोलते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस, ठीक है। ये क्लियर हो गया तुम लोगों को। एक बीमारी है बेटा जिसमें अगर माँ का खून बच्चे के साथ में कंपैटिबल नहीं है तो वो बच्चे के लिए थोड़ा सा हानिकारक हो सकता है, बच्चे के लिए थोड़ा सा फी-, फेटल हो सकता है, ठीक है। इसी बीमारी को हम बोलते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटलिस। ये क्लियर है तुम लोगों को? एक बार पढ़ते हैं। When a woman is pregnant, it's possible that her baby's blood type will be incompatible with her own. This can cause a condition known as erythroblastosis fetalis, where the mother's white blood cells attack the baby's RBCs as they would any foreign invaders. White blood cells जो माँ के होते हैं वो बच्चे को अटैक कर देते हैं, ठीक है। इसको हम हीमोलाइटिक डिजीज भी बोलते हैं न्यूबॉर्न की। मैम अगर माँ का ब्लड नेगेटिव हो एंड फादर का पॉजिटिव हो तो भी ये होता है क्या? बेटा अलग-अलग कॉम्बिनेशंस होते हैं, ठीक है, अलग-अलग कॉम्बिनेशंस। माँ का बच्चा और, अ, जो माँ का खून है और जो बच्चे का खून है, हमें उन दोनों का खून देखना होता है, ठीक है, तब जाके हम बता पाएंगे कि क्या सीन हो सकता है पॉसिबल। बहुत सारे अलग-अलग कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं।
अब हम बात करते हैं बेटा एक टर्मिनोलॉजी की जो कि है हीमोलिम्फ। ये हमें मिलता है आर्थ्रोपोडा में। आर्थ्रोपोडा में क्या होता है, जो खून होता है ना वो कलरलेस होता है। कलरलेस होता है, जैसे हमारे अंदर हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन रेस्पिरेटरी पिगमेंट है ना। रेस्पिरेटरी पिगमेंट क्यों है? क्योंकि उसमें होता है हमारा आयरन और उसमें जो हीम और ग्लोबिन वाला पार्ट है वो ऑक्सीजन को कैरी करता है, वो कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करता है, इसलिए उसको हमने रेस्पिरेटरी पिगमेंट बोला। वो इनमें एब्सेंट होता है, ठीक है, यानी कि इनमें कोई रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता और वो कलरलेस होता है जिसमें सिर्फ प्लाज्मा और हीमोसाइट्स होते हैं। इसी को हम बोलते हैं हीमोलिम्फ। क्वेश्चन आया था हीमोलिम्फ हमें किसमें देखने को मिलता है, आंसर गया था आर्थ्रोपोड्स में, ठीक है। मैम एंटीबॉडी वाला कंसेप्ट समझ नहीं आया। श्रद्धा क्या समझ में नहीं आया एंटीबॉडी में आपको? देखो क्या होता है, हमारे आरबीसी पे एक पर्टिकुलर एंटीजन मौजूद होता है, ठीक है, और हमारे प्लाज्मा में होती है एक पर्टिकुलर एंटीबॉडी। जैसे अगर ए ब्लड ग्रुप है तो उसमें प्लाज्मा में एंटीबॉडी होगी बी के अगेंस्ट, कि जैसे ही बी ब्लड ब्लड ग्रुप वाला कोई आया तो एंटीबॉडी उसके ऊपर अटैक कर देगी, ठीक है। इसी तरह से हमारे बी वाले ब्लड ग्रुप में ए के अगेंस्ट एंटीबॉडी होगी। बस इतना छोटा सा कंसेप्ट है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलो हीमोलिम्फ हमने समझ लिया। अब इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हमारे कुछ हैं जो ब्लड के लिए थे, वो जो हम लोगों ने कवर नहीं किए थे पहले, उनको हम देखने वाले हैं। सबसे पहले आरबीसी। तो बेटा आरबीसी में कोई न्यूक्लियस नहीं होता है। RBC does not have a nucleus except camel और लामा, ये दो ऐसे जानवर हैं जिनमें आरबीसी में न्यूक्लियस होता है, बाकी सब में बेटा आरबीसी में न्यूक्लियस होता ही नहीं है। लाइफ स्पैन कितना होता है? 120 डेज होता है। इसके ऊपर डबल स्टार बना लेना, क्वेश्चन आया था। और ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी होता है हमारा स्प्लीन। ग्रेवयार्ड क्यों बोला गया है? क्योंकि जब आरबीसी का लाइफ स्पैन खत्म हो जाता है तब उसको दफनाया, ग्रेवयार्ड मतलब जहां पे दफन किया जाता है। जब हमारी आरबीसी का लाइफ टाइम कंप्लीट हो जाता है तब वो स्प्लीन में जाके खत्म हो जाती है, इसीलिए स्प्लीन को ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी बोला गया है। मुझे एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए हीमोलिम्फ। मुकेश बेटा हीमोलिम्फ कुछ नहीं है, आर्थ्रोपोड्स का ब्लड है जिसमें जैसे हमारे अंदर हीमोग्लोबिन होता है ना, रेड कलर का पिगमेंट देना, जो रेड कलर का पिगमेंट होता है हीमोग्लोबिन, वो आर्थ्रोपोडा में नहीं होता, यानी कि कलरलेस हो जाएगा उनका ब्लड। और हमारा जो हीमोग्लोबिन होता है वो क्या करता है, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करता है, तो उनमें वो है ही नहीं, उनमें कलरलेस होता है ब्लड, सिर्फ प्लाज्मा रहता है, हीमोसाइट्स होते हैं, इतना सा है बस हीमोलिम्फ, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। बेटा ब्लड ग्रुप पता लगाने जाने के लिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, कुछ एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, ठीक है। चलो आरबीसी में हम लोगों ने क्या देखा कि कोई न्यूक्लियस नहीं होता, सिर्फ कैमल और लामा में न्यूक्लियस मौजूद होता है। उसके बाद में लाइफ स्पैन कितना होता है, 120 डेज। ग्रेवयार्ड स्प्लीन को बोला जाता है। डेफिशिएंसी अगर हीमोग्लोबिन की हो जाती है तो उसी को हम बोलते हैं बेटा अनीमिया।
अनीमिया एक्चुअल में होता क्या है, हम लोग बहुत फ्रीक्वेंटली ये वर्ड सुनते हैं अनीमिया। क्या होता है बेटा? हीमोग्लोबिन की कमी को अनीमिया बोलते हैं। अगर आरबीसी शरीर में बढ़ जाते हैं तो उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? पॉलीसाइथीमिया और इरिथ्रोसाइटोसिस। ठीक है, इरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं हम आरबीसी को, मैंने तुम लोगों को ये बात बताई थी। इरिथ्रोसाइटोसिस या पॉलीसाइथीमिया हम बोलते हैं जब आरबीसी हमारे शरीर में बढ़ जाता है। ठीक है, इतने पॉइंट्स हम लोगों को आरबीसी से याद रखने हैं। क्या क्या? न्यूक्लियस नहीं होता, 120 डेज का लाइफ स्पैन होता है, ग्रेवयार्ड स्प्लीन होता है, डेफिशिएंसी हीमोग्लोबिन की होती है तब अनीमिया बोलते हैं। पॉलीसाइथीमिया या इरिथ्रोसाइटोसिस का मतलब होता है आरबीसी में इंक्रीज हो जाना। ठीक है, चलो अब डब्ल्यूबीसी की अगर हम बात करें तो इसका लाइफ स्पैन सिर्फ 12 से 20 दिन होता है। आरबीसी का 120 दिन था, लेकिन डब्ल्यूबीसी का सिर्फ 12 से 20 दिन होता है। अनीमिया से क्या प्रॉब्लम होती है? देखो सौरभ, खुद सोचो, अनीमिया में क्या हो रहा है? हीमोग्लोबिन कम हो रहा है। हीमोग्लोबिन क्या कर रहा था? ऑक्सीजन को कैरी कर रहा था, ऑर्गन्स तक पहुंचा रहा था। अगर यही हीमोग्लोबिन कम हो जाता है तो ऑक्सीजन एफिशिएंटली पहुंच पाएगा क्या ऑर्गन्स तक? एफिशिएंटली हमें एनर्जी मिल पाएगी क्या? नहीं मिल पाएगी। इसीलिए अनीमिया में वीकनेस हो जाती है, क्योंकि ऑर्गन्स तक प्रॉपरली ब्लड नहीं पहुंच, प्रॉपरली ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रहा है। और हमने रेस्पिरेशन में हर चीज़ को कनेक्ट करो, रेस्पिरेशन में हम लोगों ने पढ़ा था कि ऑक्सीजन की जरूरत थी एनर्जी बनाने के लिए, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा, एनर्जी की कमी हो जाएगी, अनीमिया में वीकनेस हो जाएगी। इतना ईजी है समझना, कुछ हवा नहीं बनाना है इस चीज़ का, हर चीज़ को कनेक्ट करते हुए चलना है। ठीक है, डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म बेटा व्हाइट ब्लड सेल्स। ठीक है स्वरूप, हीमोग्लोबिन की कमी कैसे होती है बेटा? कुछ डिसऑर्डर्स होते हैं जिसमें हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। ठीक है, चलो अब देखो ल्यूकोसाइटोसिस। ल्यूकोसाइटोसिस का मतलब जहां पे भी बेटा साइटोसिस आएगा ना, जहां पे भी साइटोसिस आएगा इसका मतलब होता है इंक्रीज। इंक्रीज डब्ल्यूबीसी किसमें होगा? साइटोसिस में। और ल्यूकोपीनिया इसका मतलब डिक्रीज्ड डब्ल्यूबीसी। जहां पे भी पीनिया आएगा, पीनिया का मतलब हमेशा डिक्रीज होगा, साइटोसिस का मतलब हमेशा इंक्रीज होगा। हमने डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट्स बोला था बेटा, इसीलिए ल्यूकोसाइटोसिस मतलब इंक्रीज और ल्यूकोपीनिया मतलब डिक्रीज डब्ल्यूबीसी। ठीक है, यहां तक क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट स्लाइड पे आए बेटा, यहां तक क्लियर है बता दो। Thank you Ashwini, you are a great student as well बेटा। आरबीसी का full form Pranav ji red blood cells. आपने पुराने Lectures नहीं देखे हैं क्या? एक बार देख कर आओ ना, रिवाइज करो। चलो, और किसी को कोई डाउट है क्या? आगे बढ़े बेटा, इस स्लाइड को अच्छे से देख लो।
यस मैम, चलो परफेक्ट। अब देखो प्लेटलेट्स की अगर हमने बात की थी तो प्लेटलेट्स को हमने थ्रोम्बोसाइट्स भी बोला था, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट्स हमने बोला था, इनमें भी न्यूक्लियस नहीं होता, ठीक है, आरबीसी में भी नहीं होता न्यूक्लियस, इनमें भी नहीं होता, ये सिर्फ मैमल्स में होते हैं बेटा, मैमल्स में होते हैं सिर्फ। जब हमने वर्टिब्रेटा में अलग अलग पढ़े थे तब हम लोगों ने देखा था कि मैमल्स होते हैं, मैमल्स जिनमें स्पेसिफिकली बॉडी हेयर होते हैं, स्वेट ग्लैंड्स होते हैं, मेमोरी ग्लैंड्स होते हैं, ये सिर्फ प्लेटलेट सिर्फ मैमल्स में मिलते हैं। Life span eight to nine days. Thrombocytosis, cytosis का मतलब इंक्रीज, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, पीनिया का मतलब डिक्रीज। इतना इजी कुछ भी नहीं है बेटा इसमें, ठीक है। क्या बड़ा, प्लेटलेट्स जो होते हैं उनमें कोई न्यूक्लियस नहीं होता, सिर्फ मैमल्स में देखने को मिलते हैं। आठ से नौ दिन का सिर्फ लाइफ स्पैन होता है। साइटोसिस का मतलब होता है इंक्रीमेंट और पीनिया का मतलब होता है डिक्रीज, ठीक है। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक, क्लियर है सबको? चलो वेरी नाइस वेरी नाइस। अब बेटा अब आ जाता है थोड़ा सा तबाही मचाने वाला सीन। देखो अब आते हैं कुछ साइंटिफिक नेम्स, ठीक है, एक एक करके मैं यहाँ पे बोलती जा रही हूँ साइंटिफिक नेम्स, ठीक है। तुम लोगों को प्रोनाउंसिएशन एक बार समझ में आ जाए, बहुत सारे लेकर आई हूँ इस चार्ट का। अब तुम लोगों को क्या करना है ये सुनो ध्यान से, ठीक है। इस चार्ट को एक बार लेकर ऐसे रटने मत बैठना, इस चार्ट को दस बार आंखों से निकालना। खाना खाने से पहले एक बार देख लिया कि अच्छा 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 ठीक है, ठीक है। खाना खाने के बाद, सोने से पहले, बाहर घूमने जाने से पहले एक बार देख लिया, ठीक है। इस तरह से ही याद होगा और कोई तरीका नहीं है इसको याद करने का, जेन्युइनली बोलूँ तो। और साइंटिफिक नेम्स बहुत पूछे गए हैं, ये सबसे कॉमन साइंटिफिक नेम्स हैं बेटा। आरबीसी में भी न्यूक्लियस नहीं होता है? नहीं बेटा, आरबीसी में भी नहीं था। आरबीसी का शेप चेंज होता है उसमें, किसमें बेटा? सिकल सेल अनीमिया। हाँ ब्रज किशोर जी बिल्कुल ऐसे हमने बिल्कुल सही आंसर दिया है। आ, सिकल सेल अनीमिया में सिकल शेप का हो जाता है आरबीसी। मैम बायो में इतने डिफिकल्ट नेम क्या होता है बेटा? मैंने नहीं रखे, जिसने रखे हैं उनसे पूछ के, ठीक है। रुको मैं आ रही हूँ एक मिनट में, तब तक तुम लोग इस चार्ट को देखो और थोड़ा सा डरो। कुछ साइंटिफिक नेम है बेटा, ये बहुत फ्रीक्वेंटली आते हैं। ट्रिक नहीं है क्या मैम? कुछ बनाने की कोशिश करते हैं ट्रिक। आरबीसी का ग्रेवयार्ड बेटा राणा जी, स्प्लीन था आरबीसी का ग्रेवयार्ड, ठीक है। एक एक करके हम इनके नाम देखने वाले हैं, तुम लोग दस बार इस पेज को देखोगे तो अपने आप याद हो जाएगा। सबसे पहले कुछ कॉमन प्लांट्स के नाम। तुलसी का नाम ऑसिमम सैंक्टम, कॉटन का नाम गॉसिपियम हर्बेशियम, बैंयन का नाम फीकस बेंगलहेंसिस, ये आया है। नीम का नाम अजादिराचा इंडिका, ठीक है। पीपल का नाम फीकस रिलीजियोसा। देखो फीकस या फाइकस जैसा भी आप लोग प्रोनाउंस करना चाहें, पीपल और बैंयन में सेम क्या है?
मैम डब्ल्यूबीसी को प्रोटेक्टर कहते हैं ना, बिल्कुल बेटा, डब्ल्यूबीसी जो हमारे होते हैं वो डिफेंस मैकेनिज्म के लिए काम करते हैं। सुनो ये बताओ, बैनियन और पीपल में सेम क्या है? जिन लोगों को बॉम्बे ब्लड ग्रुप क्या होता है बेटा, बहुत अलग अलग प्रकार के ब्लड ग्रुप्स होते हैं, जो सबसे कॉमन था वो हम लोगों ने पढ़ा है। जैसे मैंने आपको बताया चालीस अलग अलग प्रकार के होते हैं, वैसे ही एक बॉम्बे ब्लड ग्रुप भी होता है, ठीक है। फाइकस, अरे वो सौरभ शर्मा मेरे को भी दिख रहा है, उसमें फाइकस सेम है। क्या है फाइकस? मैंने तुम लोगों को जब बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर बताया था जो कैरोलस लिनेयस ने दिया था, उसमें मैंने बताया था तुम लोगों को स्टार्टिंग में क्या लिखते हैं। अगर कोई, अगर ये तुलसी का ये नाम है तो ये क्या डिनोट करता है और ये क्या डिनोट करता है, मुझे ये बताओ। इसीलिए बैनियन और पीपल में क्या सेम है ये बताओ। Genus same, Priyadarshini Dhiran, very good, very good बेटा, वेरी गुड। अरे नहीं यार, आना, मर जाओगे तो फिर एग्ज़ाम क्लियर करके मुझसे मिलने कौन आएगा? तुम ही लोग तो आओगे, एग्ज़ाम क्लियर करो अच्छी तरह से, ठीक है। पूनम जी बेटा एक बार वीडियो का क्वालिटी अपने फ़ोन में बढ़ा लो और पीडीएफ मिल जाएगा ना, तब उसमें अच्छे से दिख जाएगा आपको, ठीक है। यूसुफ बहुत शानदार बेटा, बहुत ही बढ़िया, thank you Jitendra, very good everyone. Genus हमारा सेम था क्योंकि जब हम लोगों ने नॉमेनक्लेचर देखा था तब स्टार्टिंग वाला नेम हमारा होता है जीनस और ये होता है स्पीशीज, ठीक है। उसके बाद में रोज का नाम रोजा, रोजा सिर्फ इतना सा इतना याद मत रखना। सैफरन का नाम होता है क्रॉकस सटाइवस, सटाइवस हमारा एक और जगह आएगा देखना भी। शुगर केन सैक्रम बोलते हैं शुगर केन को, सनफ्लावर को बोलते हैं हेलियांथस एनिस, टी को बोलते हैं कैमिलिया साइनेंसिस, बैम्बू का हमने बैम्बू का अच्छा बैनियन का पढ़ा था, बैम्बूसा अरिडिनारिफोलिया, ठीक है। उसके बाद टोबैको निकोटिना टोबैकम। अब देखो इसमें से बैम्बू वाला तो हट गया, साथ में याद करने की कोशिश करते हैं, बैम्बू वाला तो याद रह जाएगा, टोबैको वाला निकोटिना से याद रह जाएगा, ठीक है। टी को कैसे याद रखोगे, कैमोमाइल टी होती है उससे हम याद रख लेंगे, ठीक है। उसके बाद में पीपल और बैनियन का हमने आंसर दिया था, फाइकस फाइकस दोनों में होता है, ठीक है, इससे हम याद रख लेंगे। कुछ ऐसे ही ट्रिक्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है। जौनपुर वाले शनि जी, मैं वही बता रही हूँ जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, हम लोग सिर्फ वो पढ़ रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा है, आपके इतने सारे डाउट्स हैं तो प्लीज़ गूगल कर लो जाके, क्योंकि अभी यहाँ पे मैं समझाऊंगी ना तो दूसरे बच्चों को कन्फ्यूजन होगा, हम ज़बरदस्ती ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना चाहते ना अपने दिमाग पे। चलो अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा आ जाता है मैंगो। मैंगो को मैंजीफेरा इंडिका, बहुत इजी है याद रखना, मैंगो मैंजी याद रख लेंगे। एप्पल को बेटा बोलते हैं पायरस मैलस, प्यारा सा एप्पल, प्यारा सा पायरस। पोमोग्रेनेट अनार, पुनिका ग्रेनेटम पाइनएप्पल, अनानस सटाइवस, अनानस बोलते हैं शायद।
हिंदी में। अनानास बोलते हैं ना हम पाइनएप्पल को, उससे याद रखेंगे अनानस सटाइवस, ठीक है। उसके बाद में orange Citrus aurantium, strawberry Fragaria ananassa, sweet potato Ipomoea batatas, बटाटा बोलते हैं हम लोग, आलू को बटाटा बोलते हैं कहीं कहीं, उससे हम स्वीट पोटैटो को याद रखेंगे। Watermelon Citrullus lanatus, musk melon खरबूजा, क्यूक्यूमस मेलो, मेलन बोलते हैं ना तो मेलो से याद रखेंगे। Banana Musa paradisicum, guava Psidium guajava, easy to remember, ठीक है। मुश्किल नहीं है सौरभ, कोशिश करो तो बेटा कुछ चीज़ मुश्किल नहीं है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मुकेश बिल्कुल हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। ये सबसे कैसे क्वेश्चन आएंगे मैं बताती हूँ। क्वेश्चन आएगा कि Ananas sativus is the scientific name of, और नीचे ऑप्शंस आएंगे pineapple, orange, strawberry, sweet potato. तुम लोगों को याद रहेगा मैम ने बताया था पाइनएप्पल को अनानास भी बोलते हैं, तो एनानस से पाइनएप्पल टिक, हमारा प्यारा सा साइंटिफिक नेम। नॉट बेटा इजी तो कुछ नहीं है, जब याद हो जाएगा तब सब आसान हो जाएगा, कोशिश करते रहो, मेहनत से कतराना नहीं है, ठीक है। Garden pea Pisum sativum, very good Nikhil, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा पोटैटो को बोलते हैं सोलानम ट्यूबरसम, टोमेटो को लाइकोपर्सिकन एसेलिटम, अनियन को Allium cepa. Previous year question, question सीधे सीधे आया था, एलियम सैपम किसका साइंटिफिक नेम है। इसी प्रकार से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। चलो उसके बाद में रैडिश रैफिनस सटाइवस, सटाइवस हमारा एक और जगह आया था। Carrot Daucus carota, brinjal Solanum melongena, Solanum brinjal भी पोटैटो भी सेम जीनस के हैं ये दोनों, ठीक है। उसके बाद में कैप्सिकम का कैप्सिकम फ्रूट सेंट, ठीक है। Cucumber Cucumis sativus, easy to remember. Ginger Zingiber officinale, ginger से ये भी याद रह जाएगा। टर्मरिक का याद रखना है, ठीक है। क्यूकुरमा लोंगा, गार्लिक का एलियम सटाइवम, एलियम सेपा किसका नाम था? एलियम सेपा अनियन का था, Allium sativum garlic. Clove, clove किसका? Syzygium aromaticum. Black pepper Piper nigrum, coriander Coriandrum, easy to remember. Lemon Citrus limonium, citrus हमारा ऑरेंज में भी आया था। पी पाइसम सटाइवम, पी का बहुत अच्छे से याद रखेंगे, थ्री स्टार्स यहाँ पे मैं लगा रही हूँ। मेंडल का एक्सपेरिमेंट था। इतना सारा बेटा हम लोग कुछ भी ऐसे स्टोन अनटर्न्ड नहीं छोड़ेंगे, हम लोगों को सब एक बार ध्यान रख लो, तुम लोगों को लिख कर नहीं आ रहा है, तुम लोगों को ऑप्शंस आएंगे, ऑप्शंस आते ही टिक हो जाएगा दिमाग में, ठीक है।
बहुत हार्ड नहीं है, मैंने तुम लोगों को बोला था आज थोड़ा सा बर्डन लेकर आई हूँ अपने साथ में, ठीक है। मेहनत तो करनी पड़ेगी यार, थोड़ी सी तो मेहनत करनी पड़ेगी, डरो मत यार, क्या कर रहे हो तुम लोग, डरोगे क्या ऐसे? थोड़ा सा और लेकर आऊँगी। एक कितनी स्लाइड बची है? एक दो तीन, बस इतनी सी स्लाइड बची है। या तो मैं ऐसा करूँ कि छोड़ दूँ, तुम लोग अपने आप पढ़ोगे, या तो मैं तुम लोगों को वो बताती जाऊँ साथ में, बताओ, बताती जाऊँ ना साथ में। मैम आपने कभी याद किया था क्या ये सब? एग्ज़ाम निकालने पड़ते हैं बेटा, तो याद तो करना पड़ता है। बिल्कुल याद किया था मैंने। हाँ अभी मुझे सारे एकदम एग्जैक्टली दुनिया के सारे चीज़ों के साइंटिफिक नाम याद नहीं है, क्योंकि मैं आइंस्टीन तो हूँ नहीं, लेकिन अगर एग्ज़ाम की वो आएगी, बारी आएगी और मुझसे कोई बोलेगा कि इतने से नाम याद रख लो एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, तो मैं बिल्कुल मेहनत करके वो नाम याद रखूँगी, ठीक है। हमको पढ़ाने में आपको कभी कभी गुस्सा आता है? नहीं, नहीं आता बेटा। बेटा क्वेश्चंस आते हैं, मैं बता रही हूँ, पहले बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं साइंटिफिक नेम के ऊपर, ठीक है। मैम आप प्रोनाउंस करवा दूँ एक एक बार? हाँ एक एक बार अपन ऐसा करते हैं, बोल लेते हैं। वैसे भी अभी यार बहुत कम टाइम बचा हुआ है, मैं तुम लोगों से बातों में लग जाती हूँ और मैं क्लास छोड़ देती हूँ। एंट को Formicidae, Arabian camel, Camelus dromedarius, African elephant, Loxodonta, albatross, Diomedeidae, alpaca, Vicugna pacos, Asian elephant, Elephas maxim, bat, Chiroptera. Bird को हम एव्स बोलते हैं, ये हमें पता था। ब्राउन ट्री स्नेक इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। गौर बॉस गौरस याद रहेगा, गोट का याद रहेगा, Capra aegagrus hircus, bear Ursidae, polar bear Ursus maritimus, sun bear का इंपॉर्टेंट नहीं है। ब्लैक बक का याद रखेंगे, ब्लैक बक को एंटीलोप भी बोलते हैं, तो एंटीलोप सर्विकाप्रा। ब्लैक रैट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बुफेलो का याद रखेंगे, बुबैलिस बुबैलिस, ठीक है। मैम आपको तो साइंस आती है, आप डॉक्टर बन जाती नीट फोर्थ, तो तुमको क्या लगता है बेटा मैं डॉक्टर ही तो हूँ। यार कोई बात नहीं, बहुत कंफ्यूजन में जी रहे हैं अभी कुछ लोग, ठीक है। चलो अब कुछ ऐसे नाम है, इसमें से मैं बता देती हूँ इंपॉर्टेंट कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक है। बटरफ्लाई का याद रखना, रोपालोकेरा होता है। कैट का याद रखेंगे, फैलस कैटस, ये याद रखेंगे। चीता का याद रखेंगे एकिनोनिक्स जुबैटिस, चिंकारा गजेला बेनेटी, कोबरा का कॉकरोच का याद रखेंगे ब्लैटोडिया, ठीक है। उसके बाद काउ का याद रखेंगे बॉस टोरिस, क्रोकोडाइल का तो इतना याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं है, डॉग का याद रखेंगे कैनिस ल्यूपस फैमिलियरिस, डॉल्फिन सिटेशिया ये याद रखेंगे, ईगल एलिफेंट का याद रखेंगे क्योंकि वो ऐसे ही याद हो जा रहा है, ठीक है। और क्या इंपॉर्टेंट है, घड़ियाल का याद रखेंगे गैवियालिस गैंजाटिकस, ठीक है। चलो उसके बाद में जिराफ का इतना याद नहीं है, आ, इतना याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें से क्या हॉर्स का इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन आया है, इक्वस कैबलस का क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर में, ठीक है। उसके बाद में हाउस क्रो हाउस फ्लाई का थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, मस्का डोमेस्टिका, ठीक है। माउस का मस मस्कुलस ये इंपॉर्टेंट है, स्पैरो पैसर डोमेस्टिकस ये इंपॉर्टेंट है, पैरेट का याद रखना है सिटासिफॉर्म्स बोलते हैं इसको, ठीक है। उसके बाद में किंग कोबरा का ओफियोफैगस है ना, ये याद रखेंगे, ठीक है। इतने जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैं तुम लोगों को बताती जा रही हूँ, ठीक है। चलो उसके बाद में हमारा इसमें से क्या इंपॉर्टेंट है, लेपर्ड का याद रख लेना पैंथेरा पार्डस, मंकी का याद रख लेना सिमीफॉर्म्स, ठीक है, मस्कीटो का कुलिसिडेई, ठीक है, लायन का पेंथेरोलियो, इस पे क्वेश्चन आया है, ठीक है। उसके बाद में नील गाय का याद रख लेना, पिकॉक का पैवो क्रिस्टेटस ये याद रख लेना, और और तुम लोग याद रख लेना रैट हमारा रोडेंट होता है तो इससे रोडेंशिया हम याद रख सकते हैं। उसके बाद में रेजस मंकी हमें याद रखना है। हमने आर एच फैक्टर नहीं पढ़ाना यार, आर एच फैक्टर की एक लाइव वो एक स्लाइड छूट गई है। क्या हुआ, कुछ दिक्कत हो रही है क्या बेटा? इन सबको रटने नहीं बैठना है दुर्गेश, वही तो मैं बता रही हूँ कि इन सबको रटने नहीं बैठना है, इनको दस बार देखना है तभी सारा का सारा आपको अच्छी तरह से एकदम से दिमाग में क्लियर हो जाएगा। छोटे छोटे से हम आ, नाम इस तरह से याद रख लेंगे, ट्रिक्स के फॉर्म में याद रख लेंगे, ठीक है। टेक टॉक्स 63 लाइव, तो क्या करें बेटा 63 लाइव, उसमें से आप भी तो एक हो, आप हट जाओ 62 लाइव हो जाएंगे, ठीक है। स्टारफिश का साइंटिफिक नेम बेटा मैंने एस्टेरियास बताया था, स्टारफिश का एस्टेरियास अपन ने नाम पढ़ा था, तुम लोगों को याद है? ठीक है। टेक टॉक्स तुम भी हट जाओ ना, एक और कम लाइव हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शंस के साथ उतना हार्ड नहीं है, बिल्कुल संस्कृति ने बिल्कुल सही बात बोली है, ठीक है, बिल्कुल सही बात बोली है। ऑप्शंस के साथ जब ऑप्शंस आते हैं ना तब बहुत इजी हो जाता है, ठीक है।
उसके बाद में फटाफट से और देखते हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट है। देखो स्टारफिश का यहाँ पे लिखा हुआ है ना, कुल पूछा था ना एस्टेरियडा, एस्टेरियास हम लोगों ने पढ़ा था, हमारा स्टार एनिमल था इकाइनोडर्मेटा में। उसके बाद में स्पैरो का हम लोगों ने याद रखना है, टाइगर का याद रखेंगे, ठीक है, और किसका याद रखेंगे, अर्थवॉर्म का लुम्ब्रिकस याद रखेंगे, ग्रास हॉपर का नहीं, हनी बी का याद रखेंगे, एपिस बोलते हैं, एपीकल्चर। हनी बी के कल्चर को क्या बोलते हैं, एपीकल्चर बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, क्योंकि उसका साइंटिफिक नेम एपिस होता है, ठीक है। पिजन का याद रखेंगे, स्नेक, सरपेंट्स, स्नेक का जो सपेरा होता है उसको सरपेंट बोलते हैं ना, क्यों, क्योंकि सरपेंटस उसका साइंटिफिक नेम होता है बेटा, ठीक है। मैं बताती तो जा रही हूँ तुम लोगों को साथ साथ में, साथ साथ में बताती तो जा रही हूँ। यहाँ पे खत्म हो गया, खत्म, वी आर डन। इतने याद रखने हैं इसमें जो इंपॉर्टेंट थे वो मैंने तुम लोगों को बता दिए। छोटे छोटे से ना ट्रिक्स अपने दिमाग में बना लेना, आसानी से याद हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है, चलो आगे। कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स हमें कितनी कैलोरी देते हैं पर ग्राम, हमें ये समझना है। कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन चार कैलोरीज देते हैं इन अ ग्राम, और फैट हमें नौ कैलोरीज देता है इन अ ग्राम। इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद रखना बेटा, डबल स्टार लगा लो, क्वेश्चन यहाँ से आएगा, ठीक है बेटा। नासा नासा नहीं है वो, नाजा नाजा होता है, ठीक है। न्यू टॉपिक कब पढ़ाओगे मैम? सिर्फ आपके मार्क्स के ही पढ़ते इतना सब मार्क्स के लिए? हाँ बेटा मार्क्स के लिए पढ़ना पड़ता है यार, तो और किसके लिए पढ़ेंगे भैया, खुद के लिए पढ़ेंगे। खुद के लिए क्या मार्क्स इंपॉर्टेंट है? किसी भी एग्जाम को पढ़ने के लिए क्या ज़रूरी है, मार्क्स, ठीक है। क्या बता रही हूँ मैं यहाँ पे, ये चीज़ याद रखो, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, फैट्स होते हैं, ठीक है। एक ग्राम में कितनी कैलोरीज होती हैं ये याद रखना है। कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स दोनों में चार चार कैलोरीज होती हैं एक ग्राम में, फैट में नौ कैलोरीज होती हैं एक ग्राम में, ठीक है। इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद रखना। अब कार्बोहाइड्रेट्स हमारे क्विकेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी होते हैं, जबकि फैट्स आर द स्लोएस्ट होते हैं, और ये चीज़ तुम लोगों को पहले से पता है। बताऊं कैसे? कार्बोहाइड्रेट्स का सिंपलेस्ट कार्बोहाइड्रेट कौन? ग्लूकोज। हम क्या करते हैं जब भी एनर्जी वीक होता है तब हम ग्लूकोज पीते हैं ना, क्यों पीते हैं? क्योंकि वो क्विकेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी होता है, उसको लेते ही बहुत जल्दी हमारे शरीर में एनर्जी रिलीज होती है। लेकिन हम कुछ भी ऐसा फैट्स वाला खा लेते हैं तो उसको बहुत टाइम लगता है शरीर को मेटाबोलाइज करने में। कुछ भी ज़्यादा ज़्यादा फैट वाला खा लेते हैं तो नींद बहुत आती है, क्योंकि शरीर बोलता है कि भैया थोड़ा आराम करने दो, हमें फैट को मेटाबोलाइज करना है, फैट से हमें एनर्जी निकालनी है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा नींद आती है। हर चीज़ का कंसेप्ट समझते हुए चलो। क्या बताया, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। उसमें कार्बोहाइड्रेट्स जो हमारे होते हैं वो सबसे क्विकेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी होते हैं, फैट सबसे लोएस्ट होते हैं, ठीक है।
कुछ मोटिवेशनल शायरी, बेटा शायरी तो मुझे नहीं आती है, लेकिन तुम लोगों को ऐसी बात बताकर जाऊंगी ना आज क्लास के पहले, अच्छा मदद मिलेगी, पढ़ लोगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद में कुछ और इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। क्या बताया था मैंने, इंटेस्टाइन में हमारे जब स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट डाइजेशन हो रहा था तब, तब हमारे कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स और प्रोटीन्स किस चीज़ में सबसे छोटे वो पार्ट्स कौन से होते हैं जो अल्टीमेटली हमारे ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं, उसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। साइंटिफिक नेम्स में सभी पढ़ लिया आपने, जितने मार्क किए हैं, मैंने जितने मार्क किए हैं उनको स्पेशल अटेंशन से पढ़ना, देख सारे लेना, ठीक है। जो मैंने मार्क किए हैं उनको स्पेशल अटेंशन से पढ़ना, ठीक है। चलो, ग्लूकोज से होता बेटा, टेक गेमिंग होता है यार, ग्लूकोज से, ग्लूकोज डाबर ग्लूकोज भैया एनर्जी का सोर्स वो आता है ना, सन एनर्जी पूरा सक कर लेता है, ऐसे ऐड आता है उसमें, फिर मम्मी बच्चे को फटाफट से ग्लूकोज पिला देती है और एनर्जी ऐसे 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 लेवल अप हो जाती है, ऐड आता तो है, ठीक है। अब कार्बोहाइड्रेट्स किस में ब्रेक हो जाती हैं बेटा, शुगर में, प्रोटीन्स अमीनो एसिड्स में, और फैट्स फैटी एसिड और ग्लाइसरॉल में। ये तीनों चीज़ें तुम लोग बहुत अच्छी तरह से याद रखोगे कि जब स्मॉल इंटेस्टाइन में अल्टीमेटली सब कुछ ब्रेक डाउन हो रहा था तब सबसे छोटे कौन से पार्ट से जिसमें ब्रेक डाउन हो रहा था, ठीक है। तो सबसे छोटे पार्ट्स कौन से, कार्बोहाइड्रेट शुगर में ब्रेक हो रहे थे, प्रोटीन्स हो रहे थे अमीनो एसिड्स में, और फैट्स हो रहे थे हमारे फैटी एसिड्स एंड ग्लाइसरॉल में, ठीक है। उसके बाद में बॉडी इन सब चीज़ों को यूज़ करती है ग्रोथ के लिए, मेंटेनेंस के लिए, एक्टिविटीज़, अदर एक्टिविटीज़ के लिए। ये सब तो हमें पता ही है, हम लोगों ने तो पूरा रेस्पिरेशन पढ़ा है, ठीक है। मैम आगे एसएससी पीछे फिजिक्स वाला क्यों? क्योंकि बेटा फिजिक्स वाला का ही है पूरा पार्ट, अब उसमें फिजिक्स वाला क्यों लिखा है ये तो अलग है। मैम आपका नाम क्या है? ये देखो बिना नोट्स पढ़े आए हैं सीकर जी, नोट्स पढ़ो, नोट्स में सबसे पहले मेरा नाम ही लिखा हुआ है, ठीक है। अब हमारे शरीर में जो ग्लूकोज स्टोर होता है वो किस फॉर्म में स्टोर होता है? अब ये चीज़ देखो, ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर होता है। ये क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर में कि हमारे शरीर में जो ग्लूकोज स्टोर होता है वो किस फॉर्म में स्टोर होता है, तो वो होता है बेटा ग्लाइकोजन के फॉर्म में। यही ये एनिमल्स में है, ठीक है। अगर प्लांट्स की बात करेंगे तो प्लांट्स में वो होता है स्टार्च के फॉर्म में स्टोर। इस चीज पे डबल स्टार लगा लो, ठीक है।
इस चीज़ पे डबल स्टार लगा लो कि हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है, प्लांट्स में स्टार्च के फॉर्म में खाना स्टोर होता है। अब एक और चीज़ आ जाती है जो एक अपन ने स्लाइड शायद मिस कर दी थी, वो थी हमारी आर एच ग्रुपिंग। कहाँ है यार, एक सेकेंड है ना, हाँ देखो ये रही हमारी आर एच ग्रुपिंग। अब आर एच ग्रुपिंग हमारा एक टाइप का ब्लड ग्रुप होता है जो कि रेसस मंकी में भी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। रेजस मंकी में सबसे पहले ये देखा गया था, इसी रेजस से आया है आर एच ग्रुपिंग। अगर ये आर एच फैक्टर ब्लड में होगा तो आर एच पॉजिटिव होगा, अगर नहीं होगा तो आर एच नेगेटिव होगा। बस इतना सा हमें याद रखना है, ठीक है, बस इतनी सी चीज़ हमें याद रखनी है इसमें। अब एक और बात, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? एक नॉर्मल ऐसे मेरे दिमाग में आ गया कि अपन ने डिस्कस नहीं किया था अभी इतनी जल्दी, थैंक यू। नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कॉलेकर ने की थी, एक ये भी पॉइंट याद रख लेना। माइटोकॉन्ड्रिया की डिस्कवरी की थी कॉलेकर ने। जो भी मुझे याद आता जाएगा मैं बताती जाऊँ, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। Where are you from ma'am? बेटा I am from MP. देखो आंसर दे दिया ब्रजकिशोर ने। ये कौन सा मंकी है बेटा? मंकी के अलग अलग बहुत सारे अलग अलग वेराइटीज़ होती हैं, उसमें से एक रेसस मंकी होता है, ठीक है। चलो आप लाइव कितने बजे आते हो बेटा? डेली दो बजे, ठीक है। मतलब हमारा ये तो यहाँ पे कंसेप्ट पूरा क्लियर हो गया, हमने और भी छोटे छोटे टॉपिक्स उठा लिए हैं, यहाँ पे हम लोगों ने पूरा कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। आर एच फैक्टर की खोज में भी बेटा हमारे लैंडस्टीनर का हाथ था, लैंडस्टीनर और एक और और साइंटिस्ट थे जिनका मैं कंफर्म करके बता दूंगी, ठीक है। चलो अब मैं तुम लोगों को एक बात बताती हूँ बेटा, तुम लोग इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, किसके लिए कर रहे हो? खुद के लिए तो बाद में कर रहे हो, पहले कर रहे हो उन मम्मी पापा के लिए, उन अपने पेरेंट्स के लिए जो लोग उम्मीद लगा कर बैठे हैं यार कि बच्चे फ़ोन में लेक्चर तो देख रहे हैं, एक दिन यही हमें आकर बताएंगे कि मम्मी पापा हमने कर लिया है हमारा एग्ज़ाम क्लियर। उस दिन जो अपने पेरेंट्स के चेहरे पे तुम खुशी देखोगे ना, उस खुशी से बड़ी तुमने लाइफ में कोई खुशी नहीं देखोगी। और उस जो खुशी के पीछे ना ऐसे सारे चार्ट्स ना ऐसे कुर्बान है, भैया भैया हम सब कर लेंगे, हम हर एक चीज़ को कवर कर लेंगे, बस मम्मी पापा के चेहरे पे वो सेटिस्फैक्शन वाली खुशी आ जाए। और वो कब आएगी? इस एग्ज़ाम को फोड़ने के बाद आएगी बेटा। और इसके लिए करो ना मेहनत, कुछ टाइम की तो मेहनत है, कुछ टाइम मेहनत करो और लाइफ टाइम तुम्हारा सुधर जाएगा। इतनी सी मेहनत से क्यों डर रहे हो? अगर तुमसे कोई बोले कि लाइफ टाइम तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी तभी धीरे धीरे रिजल्ट आएगा, ऐसा तो नहीं हो रहा है ना। कुछ टाइम की मेहनत मांग रहे हैं, जान लगा दो यार अपनी, कुछ टाइम मेहनत कर लो, मम्मी पापा की खुशी जो उनके चेहरे पे खुशी होती है ना, उससे बड़ा सेटिस्फैक्शन तुम्हें लाइफ में कोई और चीज़ नहीं देगी। आ जाएगा भरमार पैसा जितना भी, मम्मी पापा जब तक खुश नहीं होंगे ना तब तक तुम लोग जीवन में कभी खुश नहीं रह पाओगे। सब उन्हीं का दिया हुआ है यार, कौन लेकर आया हमें इस दुनिया में, वही लेकर आए हैं।
हर चीज़ उनके ऊपर कुर्बान है भैया, उनके लिए हमें मेहनत करनी है, हम तो सेकेंडरी हैं, वो आते हैं पहले नंबर पे, ठीक है। तो बेटा जी क्या डाउट्स हैं आपके चैप्टर से रिलेटेड बता दीजिए। बेटा अगर बुक की मैं बात करूं तो गवर्नमेंट एग्ज़ाम है तो एनसीईआरटी से प्यारी तो कोई किताब है नहीं, तो आप एनसीईआरटी को रेफ़र करें, लूसेंट को रेफ़र करें, ठीक है। ये देखो ये अभी भी गर्लफ्रेंड के ऊपर पड़े हुए हैं। बेटा मम्मी पापा की सोचो पहले, इन मोह माया में मत फंसो, ठीक है। चलो ये सब तुम लोगों को साथ साथ में रिवाइज करना है, ठीक है बेटा। कोई और डाउट्स हैं तो बताइए। कोई और डाउट हो तो बता दीजिए। ग्लाइकोजन एनिमल्स में बिल्कुल कल से केमिस्ट्री शुरू है, कल से बेटा केमिस्ट्री और मज़ा आएगा। हेपेरिन क्या होता है बेटा? हेपेरिन हमारे एक एंटीकोएगुलेंट होता है। तुम यार अलग अलग जगह से डाउट्स लेकर आ रहे हो यार, ठीक है नहीं बोल रही यार बेटा तुम लोगों को, ठीक है। केमिस्ट्री में कल से हम समझेंगे, जैसे हम लोगों ने बायोलॉजी में अपना सबसे छोटा यूनिट उठाया था ना, सेल, एक कोशिका जो सबसे छोटी होती है जिससे सब कुछ बना होता है, उसी तरह हम केमिस्ट्री में उठाएंगे एटम, एटम को हम समझेंगे, ठीक है। डब्ल्यूबीसी में बिल्कुल बेटा न्यूक्लियस है, आरबीसी और प्लेटलेट्स में न्यूक्लियस नहीं होता है, ठीक है। मैम फिजिक्स केमिस्ट्री के शॉर्ट नोट दे दो मैम एग्जाम के लिए, देखते हैं बेटा, है ना, सब कुछ करते हैं, तुम लोग डरो मत, करेंगे अपन, ठीक है। चलो ठीक है, आज की क्लास फिर अपन लोग एंड करते हैं। बायो तो ख़त्म हो गया है, संडे को मिलते हैं अपन सब लोग, और संडे को फिर अपन सारे के सारे क्वेश्चन स्टार्टिंग से लेकर एंड तक करेंगे, ठीक है। मैम एमपी बहुत बड़ा है, एमपी में कहाँ से बेटा? मैं इंदौर शहर की रहने वाली हूँ, हमारे देश का सबसे साफ शहर, सबसे स्वच्छ शहर जो है वो इंदौर। I am from Indore, ठीक है। चलो तुम लोग मेहनत करते रहो, रिवीजन कर लेना, और मैंने बोला था उन चार्ट्स को रटने मत बैठना, दस बार देखना, अपने आप याद हो जाएंगे, एग्जाम में अपने आप क्लिक होगा, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, Vande Mataram, thank you.